हेलो दोस्तों, आपने अपने लाइफ में कई बार दूसरों से ये कहते हुए सुना होगा कि भाई मैंने इंजीनियरिंग का कोर्स किया है और आज मैं जॉबलेस हूँ। भाई मैंने एमबीए का कोर्स किया है और आज मैं जॉबलेस हूँ। या फिर दोस्तों कई सारे स्टूडेंट्स तरह तरह के कोर्स करते हैं लेकिन उनको job नहीं मिल पाता। तो ऐसा क्यों होता है ये मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। दोस्तों एक बार मेरी बात ध्यान से सुनिए। अगर किसी ने एमबीए का कोर्स किया है और उस पर्सन के पास कम्युनिकेशन skills नहीं है तो क्या उसको कोई job देगा? नहीं देगा। अगर दोस्तों किसी स्टूडेंट ने सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स कंप्लीट किया लेकिन उसको बेसिक कंस्ट्रक्शन की प्रॉब्लम सॉल्विंग skills अगर उसके अंदर नहीं है तो क्या उसको कोई कंपनी job देगी? नहीं दोस्तों। अगर भाई इसके पास डिग्री है तो इसको job मिल जाएगी। वो सब पुराने जमाने में था, लेकिन दोस्तों आज का जो जमाना है वो अलग है। आज के जमाने में डिग्री से ज्यादा skills को अहमियत दी जाती है। Tesla, Google, Apple, Amazon, IBM, TCS जैसे कंपनी खुलकर ये दावा करती है कि हम कैंडिडेट्स का सिलेक्शन उन्होंने की हुई डिग्री को देखकर नहीं करते, उनको कितने परसेंटेज मिले वो भी देखकर वो सिलेक्शन नहीं करते। वो स्टूडेंट्स का सिलेक्शन इस बात पर करते हैं कि भाई उनके अंदर क्या skills है। तो दोस्तों अभी आपको पता चला कि आपके लाइफ में, आपके career के अंदर अगर आपको अच्छी से अच्छी job पानी है या फिर अच्छी सैलरी वाली job पानी है तो उसके लिए आपके अंदर skills होनी चाहिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी लोगों को 20 हाई सैलरी देने वाले skills बताऊंगा। अगर दोस्तों आप इन skills में से एक भी स्किल अपने अंदर शामिल कर पाए तो दोस्तों आपको कभी भी जॉब लेस नहीं होना पड़ेगा, बल्कि आपको बहुत ही अच्छी सैलरी मिलेगी और काफी अच्छा पोस्ट भी मिलेगा। तो चलो दोस्तों जानते हैं कि वो कौन से skills है जो आपके अंदर होनी चाहिए। दोस्तों फर्स्ट स्किल है जो एक स्टूडेंट के अंदर होनी चाहिए वो है कम्युनिकेशन skills. दोस्तों किसी भी स्ट्रीम का स्टूडेंट हो, चाहे वो स्टूडेंट आर्ट्स का हो, कॉमर्स का हो या फिर साइंस का हो, दोस्तों कम्युनिकेशन skills आपके अंदर जरूर होनी चाहिए। दोस्तों अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो आपके अंदर कम्युनिकेशन skills होनी ही चाहिए। दोस्तों कम्युनिकेशन एक ऐसी चीज होती है जो किसी भी व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित करती है। यदि आपके पास कम्युनिकेशन स्किल है तो कोई भी व्यक्ति आपके ओर आकर्षित होगा और उस पर्सन को आपसे बात करना अच्छा लगेगा। और दोस्तों इसके साथ साथ वो आपसे बात करने में इंटरेस्टेड भी रहेंगे। अपनी बेहतरीन छवि बनाने के लिए आपके अंदर कम्युनिकेशन skills होनी चाहिए। दोस्तों हर एक क्षेत्र में आपकी कम्युनिकेशन skills बहुत ही ज्यादा काम आती है। आप कहीं पर job कर रहे हो या फिर आप अपना खुद का बिजनेस कर रहे हो तो दोस्तों कम्युनिकेशन skills हर जगह पर महत्वपूर्ण होती है। कम्युनिकेशन ही एक ऐसी चीज है जो लोगों को हमसे जुड़ी रखती है। अगर दोस्तों आपको अपने लाइफ में एक सफल पर्सन होना है और अच्छी सैलरी वाली job पानी है तो दोस्तों आपको अपने कम्युनिकेशन skills पर ध्यान देना पड़ेगा। अगर दोस्तों आपकी इंग्लिश थोड़ी कमजोर है और आपको अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कराना है तो दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मैं मेरे इंस्टाग्राम पोस्ट पर हमेशा हिंदी टू इंग्लिश कन्वर्जेशन वाले पोस्ट डालते रहता हूँ। आप उन पोस्ट को देखकर अपनी इंग्लिश को बहुत ही अच्छी तरीके से इम्प्रूव कर सकते हो। तो आज ही मुझे फॉलो कीजिए। सेकेंड skills एक स्टूडेंट के अंदर होनी चाहिए, वो है प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल। और आपने कई बार ऐसा सुना होगा कि आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक है क्या। तो दोस्तों इस वर्ड का क्या मतलब है, आइए मैं बताता हूँ। दोस्तों प्रॉब्लम जीवन का एक अहम हिस्सा है और वो न चाहते हुए भी आता है, लेकिन आपको प्रॉब्लम को सॉल्व करना ही पड़ता है। तो दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक के द्वारा आप किसी भी समस्या को बड़ी आसानी से सुलझा सकते हो। दोस्तों हमारे लाइफ में पर डे नए नए प्रॉब्लम्स आते रहते हैं और उनको हम सॉल्व भी करते हैं और हमें पता भी नहीं चलता। बस यहाँ पर दोस्तों एक चीज मायने रखती है, वो है पॉइंट ऑफ व्यू। आप अपनी प्रॉब्लम को किस तरीके से सोच रहे हो। दोस्तों प्रॉब्लम किसी भी तरह की हो सकती है, पर्सनल या फिर प्रोफेशनल। दोस्तों प्रॉब्लम का आकार छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी हो सकता है, यानी प्रॉब्लम छोटी भी हो सकती है और प्रॉब्लम बड़ी भी हो सकती है। बस दोस्तों यहाँ पर मायने रखता है अपना पॉइंट ऑफ व्यू। और दोस्तों इस दुनिया में हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, तो बस आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग skills होनी चाहिए। और अगर दोस्तों आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग skills है तो दोस्तों आपको एक अच्छी सैलरी भी मिलेगी, साथ ही साथ एक आपको अच्छा पोस्ट भी मिलेगा। थर्ड स्किल जो आपके अंदर होनी चाहिए वो है क्रिटिकल थिंकिंग। इसका मतलब होता है कि निर्णय लेने की क्षमता। दरअसल क्रिटिकल थिंकिंग हमारे सोचने का ही एक तरीका है जिसमें हम एक लॉजिकल और फ्री थिंकिंग के साथ किसी भी प्रॉब्लम का एक सूटेबल सोल्यूशन निकालते हैं। क्रिटिकल थिंकिंग में आपको अपने सामने आई हुई प्रॉब्लम को हर तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करनी पड़ती है और एंड में आपको एक प्रॉपर सोल्यूशन पर पहुंचना होता है। अगर दोस्तों आपको क्रिटिकल थिंकिंग करनी है तो मतलब आपको क्या करना है, आपको प्रॉब्लम को अच्छे से पहचानना है, अच्छे से इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करना है, आपके पास जो भी एविडेंस है उनको अच्छी तरीके से देखना है, साथ ही साथ आपको अपने प्रॉब्लम पर एक सोल्यूशन निकालना है और उसके ऊपर सोचना है और इसके साथ साथ जो आपने डिसीजंस लिए हैं उनको लागू भी करना है। दोस्तों मेरे आने वाले न्यू वीडियोस के अंदर मैं इन पॉइंट्स पर सेपरेट वीडियो बनाऊंगा ताकि आपको सभी skills के बारे में डिटेल में पता चले।
फोर्थ स्किल है दोस्तों पीपल मैनेजमेंट skills. दोस्तों, अगर आप किसी भी मैनेजमेंट से रिलेटेड सेक्टर में career कर रहे हो या फिर दोस्तों आप एक नेता हो या फिर आप एक लीडर हो, तो दोस्तों आपके अंदर पीपल मैनेजमेंट skills होनी चाहिए। People management skills top ten skills में से एक है और ये फ्यूचर में आपके बहुत ही ज्यादा काम आएगी। जैसे दोस्तों एक राजा को साम्राज्य की आवश्यकता होती है, वैसे ही दोस्तों एक नेता या फिर एक लीडर को टीम की आवश्यकता होती है। और दोस्तों आपके अंदर टीम मैनेजमेंट skills होनी चाहिए, तभी दोस्तों आप अपने लाइफ में सक्सेसफुल हो सकते हो, अपने जो भी गोल्स है उनको पूरा कर सकते हो। फिफ्थ स्किल है दोस्तों कोऑर्डिनेटिंग विथ अदर्स। मतलब आपको दूसरों के साथ कोऑर्डिनेट करना आना चाहिए। दोस्तों कोऑर्डिनेशन करना ये पीपल मैनेजमेंट की ही एक skills का हिस्सा है, लेकिन ये इससे काफी अलग है। दोस्तों सक्सेस पाने के लिए हमें टीम की जरूरत होती है और दोस्तों अगर टीम के अंदर बॉन्डिंग अच्छी नहीं है तो दोस्तों वो कभी सफल नहीं हो सकती। तो दोस्तों उसी के लिए आपके अंदर कोऑर्डिनेशन की skills होनी चाहिए। मतलब आपको दूसरों को पहले समझना है, फिर अपने आप को समझना है। तो दोस्तों इससे आपके अंदर एक बॉन्डिंग बनेगी जिससे आप एक दूसरों से अच्छी तरीके से बातें कर पाओगे और फिर आपका जो भी लक्ष्य है उसको आप अचीव कर पाओगे। एक बात मेरी ध्यान से सुनिए कि कोई भी काम अकेले पॉसिबल नहीं है। हर एक काम को करने के लिए और एक अच्छा बिजनेसमैन या फिर टीम लीडर बनने के लिए आपको लोगों के साथ कोऑर्डिनेट करना आना चाहिए। सिक्स नंबर पर है दोस्तों judgement and decision making skills. दोस्तों ये जो स्किल है वो टॉप लेवल skills के अंदर आती है और दोस्तों फ्यूचर में judgement and decision making skills की काफी ज्यादा डिमांड रहेगी। दोस्तों प्रॉब्लम हर किसी पर आती है, चाहे वो बड़ी कंपनी हो या फिर छोटी कंपनी हो, चाहे किसी भी प्रकार की ऑर्गेनाइजेशन हो। दोस्तों उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर का अगर एम्प्लॉय डिसीजन लेने की क्षमता रखता है तो दोस्तों वो किसी भी बड़े प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। अगर उस कंपनी के अंदर के एम्प्लॉइज को डिसीजन मेकिंग की क्षमता नहीं है, इमरजेंसी में क्या फैसला करना चाहिए उसकी नॉलेज नहीं है, तो दोस्तों वो कंपनी वहीं पर स्टॉप हो जाएगी। तो इसी के वजह से जो भी दोस्तों बड़ी-बड़ी कंपनीज होती है वो उनके एम्प्लॉइज को इंटरव्यू के अंदर एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट करके देती है और उनको कहते हैं कि ऐसी सिचुएशन में आप क्या फैसला लोगे। तो दोस्तों इसी के ऊपर जो एम्प्लॉय है उसकी judgement and decision making skills को परखा जाता है। तो दोस्तों आप भी अपने skills को इम्प्रूव करिए अगर दोस्तों आपको बड़ी से बड़ी कंपनी के अंदर काम करना है तो।
सातवीं skills है दोस्तों नेगोशिएशन स्किल। इसका मतलब बातचीत करने का कौशल्य। दोस्तों negotiation skills mostly crime branch, real estate agents and marketing जैसे लोगों के पास होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों ज्यादातर लोग अक्सर एक समझौता करने में असफल हो जाते हैं, जिसके वजह से उनका जो कस्टमर होता है वो निकल जाता है या फिर वो जैसा चाहते हैं वैसा नहीं होता है, क्योंकि उस पर्सन के पास बातचीत करने का कौशल्य ही नहीं है, नेगोशिएशन skills ही नहीं है, जिसकी वजह से वो अपने लाइफ में सक्सेसफुल नहीं बन पाता। तो दोस्तों इसी के वजह से अगर आप एक स्टूडेंट हो और आपको फ्यूचर में एक अच्छा career करना है तो दोस्तों आपको समझौता करने की skills पर भी काम करना पड़ेगा। आठवीं skills है दोस्तों स्ट्रेस मैनेजमेंट skills. दोस्तों जो भी पर्सन बहुत ही बड़े पोस्ट पर काम करता है उस पर्सन को हमेशा से ही तनाव से गुजरना होता है। तो अगर उस पर्सन के पास स्ट्रेस मैनेजमेंट skills नहीं है तो ये दोस्तों उस कंपनी के साथ साथ कंपनी में जो भी काम कर रहा है उन लोगों पर खतरनाक साबित हो सकता है। क्योंकि दोस्तों अगर वही पर्सन टेंशन में है जो उस टीम का लीडर है, जिसको उस टीम को लीड करना है, तो दोस्तों क्या होगा, उस टीम के अंदर जितने भी मेंबर्स है वो भी टेंशन में आ जाएँगे, फिर एंड में वो मिशन खत्म हो जाएगा, जिसके वजह से स्ट्रेस मैनेजमेंट skills आपके अंदर होनी चाहिए अगर आप किसी बड़े पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो। इसी तरीके से दोस्तों never give up skill, self management skills, time management skills, public speaking skills, financial management skills, positive attitude skills, project management skills, sales and marketing skills, creative and active learning skills, leadership quality skills, waste product management skills, एंड लास्ट एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपके अंदर कंप्यूटर skills होनी चाहिए। तो दोस्तों ये है top 20 and high demanded skills in future. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियोस हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब।